जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में हम जो आपको यहाँ पर बताएंगे ना वह है thos drav and gas। तो अगर इंग्लिश में बात करें तो आप देख सकते हैं solid liquid और यहाँ पर आ जाता है गैस का गैस। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा टॉपिक बहुत ही खास है, आप देख सकते हैं thos drav and gas। Okay, तो सबसे पहले हम समझेंगे thos और इसके बाद द्रव और इसके बाद गैस। तो चलिए ना समझते हैं। और हाँ गाइस, मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको समझ ना आती है तो video के नीचे कुछ भी लिख दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं। और हाँ, आपको तो पता ही होगा कि समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है thos पदार्थ, जगह जगह इंग्लिश में बात करें तो सॉलिड मैटर। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे, और हाँ अगर आपको पदार्थ पता है, अगर आपको नहीं पता है पदार्थ तो आप ऐसे सिंपल वे में समझने का प्रयास कीजिए। पदार्थ को आप ऐसे समझिए कि जिसका कुछ ना कुछ भार होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर मैंने और बहुत सारे गुणधर्म है पदार्थ के, लेकिन मैंने यहाँ पर आपको समझाने के लिए पदार्थ का छोटा सा उदाहरण मैंने लिया। ओके, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने thos पदार्थ का बहुत ही आसानी से, मतलब thos को समझाने के लिए मैंने बहुत ही आसानी से परिभाषा लिख दिया। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि वह पदार्थ, ठीक है, तो वह पदार्थ जिसका आकार, अब बात आती है आकार। आकार कहने का मतलब इंग्लिश में बात करें तो साइज, यानी बात करें तो रूप, या कह सकते हैं शकल, या कह सकते हैं बनावट। यानी हमारा कोई भी पदार्थ है जिसका आकार यानी उसका बनावट निश्चित, जी अगर निश्चित पता है ना, निश्चित एवं आयतन जो उसका क्या होता है अनिश्चित, सॉरी यहाँ पर आकार भी निश्चित होता है और आयतन भी निश्चित होता है। तो गाइस वही आप वे वैसे पदार्थ आपको कहलाते हैं thos पदार्थ। कहने का मतलब यह है कि हम thos किसको कहेंगे, thos हम किसे कहेंगे। तो बस आपको यहाँ पर यह बात को फोकस करनी है कि जिसका आकार निश्चित होगा, आकार निश्चित यानी जिसका शकल यानी जिसका रूप, जिसका बनावट निश्चित होगा, एवं आयतन, आयतन कहने का मतलब होता है उसका लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई, ठीक है। तो जिसका आप शकल निश्चित एवं आयतन यानी ऊंचाई, चौड़ाई, लंबाई निश्चित हो तो गाइस वही तो आपको क्या कहलाता है, thos, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने thos पदार्थ का बहुत ही आसानी से मैंने परिभाषा लिख दिया, तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो मैंने लिखा क्या है कि वह पदार्थ जिसका आकार निश्चित एवं आयतन भी निश्चित हो, तो वही आपको क्या कहलाता है, thos पदार्थ। आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो उदाहरण आप देखेंगे तो जैसे किताब हो गया, और इसके बाद टेबल हो गया, और इसके बाद कुर्सी हो गया, और साथ ही मोबाइल, पेन यानी कलम और घर इत्यादि, ठीक है। इत्यादि कहने का मतलब और भी बहुत सारे चीज़, ठीक है। तो यहाँ पर किताब क्या, किताब का जो आकार होता है क्या अनिश्चित होता है, क्या किताब का आकार अनिश्चित होता है? नहीं ना, हमारा जो किताब होता है वो क्या होता है, निश्चित आकार का होता है, ठीक है। और टेबल भी एक निश्चित आकार का होता है, होता है ना, निश्चित आकार का होता है। और, और इसके बाद कुर्सी भी निश्चित आकार का होता है, मोबाइल भी, पेन भी, घर भी, यानी ये सब क्या होता है, निश्चित आकार के होते हैं और इनका आयतन भी निश्चित होता है। आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो इसको हम ज़रा सा क्या करते हैं, साफ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो आपको यहाँ पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। किताब का भी आयतन निश्चित ही होता है, टेबल का भी, कुर्सी का भी, मोबाइल का भी, पेन का भी, घर का इत्यादि। तो साथ ही ये सब क्या, यही सब आपके ठोस पदार्थ हैं। तो क्या आपको ठोस समझ आई? बस आपको यहाँ पर यह ख्याल रखना है कि जिसका, जिस भी पदार्थ का आकार निश्चित होगा एवं आयतन उसका निश्चित होगा तो वही तो है आपका ठोस। ओके, तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो अगला जो हमारा बात आता है वह है द्रव पदार्थ, यानी अगर इंग्लिश में बात करें तो लिक्विड मैटर, ठीक है। तो साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे तो परिभाषा जो है ना ये बहुत ही आसान है, इसका जो उत्तर है यहाँ पर बहुत ही आसान है। लिखा हुआ है कि वह पदार्थ जिसका आकार, आकार तो मैंने बता आकार तो मैंने बता रखा है, आकार यानी जिसका शकल रूप यानी उसका बनावट अनिश्चित। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आप देखिएगा, ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर, वह पदार्थ जिसका आकार अनिश्चित एवं आयतन निश्चित होता है तो वो आपको द्रव कहलाता है। जैसे हमारा पानी, पानी का जो आकार होता है ना अनिश्चित होता है। कहने का मतलब यह है कि अगर हम ग्लास में पानी लेते हैं तो वह ग्लास का आकार लेता है। जी हाँ दोस्त, हम अगर ग्लास में अगर पानी लें तो हमारा जो पानी होता है ना वह ग्लास का आकार ले लेता है, ठीक है। और जैसे हम बाल्टी में लेंगे तो बाल्टी का वो आकार लेगा, यानी हम जिस भी चीज़ में अगर पानी को लेंगे ना तो वो उस तरह का वहाँ पर आकार ले लेगा। और साथ ही तेल और इसके बाद बहने वाले पदार्थ, बहने वाले पदार्थ हम द्रव को कहते हैं, तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। और साथ ही इत्यादि। ओके, तो यह आपको समझ आई कि नहीं, आप यहाँ पे यहाँ पर बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ज़रा से इसको हम साफ करते हैं और आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है बहुत ही आसानी से, बस आपको यहाँ पर यह ख्याल रखनी है कि जिसका आकार अनिश्चित होगा एवं आयतन निश्चित होगा तो वे आपको क्या कहलाएंगे, द्रव यहाँ पर आपको कहलाएंगे। ओके, तो अगला जो हमारा आता है गैस। तो गैस का हमारे यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने आपको बता रखा है गैस, यहाँ पर गैस का इंग्लिश गैस ही होता है। और साथ ही आप देख सकते हैं गैस का जो परिभाषा है बहुत ही आसान है। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि वह पदार्थ जिसका आकार एवं आयतन दोनों ही अनिश्चित होता है। जी हाँ, वह पदार्थ जिसका आकार एवं आयतन दोनों ही अनिश्चित होता है तो वही आपको कहलाता है गैस, उसी को हम कहते हैं गैस। जैसे आपको हो गया ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या एक गैस ही है, और कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन इत्यादि।
आपको तो ऐसे ही पता है गैस यानी भाप के रूप में। तो गैस यहाँ पर उनका जो आकार होता है, रूप होता है और लंबाई चौड़ाई जो होता है इनका अनिश्चित होता है। तो गैस यही तो है आपको गैस, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए। और हाँ भाई, मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा सा भी कुछ सीखते हैं ना तो यार प्यारा से एक सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.